Happy morning student, how are you all? I hope you all are fine. आज हम पढ़ेंगे गुंजन HINDI पाठमाला। Open your text book number twenty six, चित्रकथा मछलियों की होशियारी। यहाँ पे हमें पिक्चर दिए गए हैं, वो पिक्चर पर से हमें कहानी बनानी है। चलो बच्चों, मैं आप लोगों को आज ये पिक्चर पर से कहानी सुनाती हूँ। कहानी का नाम है मछलियों की होशियारी। एक बड़ा सा तालाब है। तालाब में बहुत सारी मछलियाँ रहती थी। कुछ मछलियाँ यहाँ पे खेल रही है, आपस में बात कर रही है। तो खेलते खेलते उसकी नज़र मगरमच्छ पर पड़ती है। तो मगरमच्छ को हम घड़ियाल भी कहते हैं। तो मछली सामने मगरमच्छ को देख लेती है। मगरमच्छ को सामने देखकर सारी मछलियाँ घबरा जाती है। एक तरफ सारी मछली घबरा जाती है तो दूसरी तरफ घड़ियाल अपना शिकार सामने देखकर खुश हो जाता है। तभी मछलियाँ, मछलियों को एक आइडिया आता है। वो अपनी सूझबूझ से एक साथ पानी में कूद पड़ती है। मछलियों के एक साथ पानी में कूदने से मगरमच्छ के आँख में पानी चला जाता है और थोड़ी देर के लिए मगरमच्छ की आँख बंद हो जाती है। फिर उतने उतने ही समय में मछलियाँ वहाँ से दूर भाग जाती है। जब घड़ियाल अपनी आँखें खोलता है तो देखता है कि आजू-बाजू में मछली कहीं पे भी नहीं है। तो इस तरह अपनी सूझबूझ से मछलियाँ अपनी जान बचा लेती है और मगरमच्छ के हाथ में नहीं आती है। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी? हाँ, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है,
हम पर कोई भी मुसीबत आ पड़े तो हमें समझदारी से काम करना चाहिए और सूझबूझ से उसका हल निकालना चाहिए।
इस कहानी से एक और भी सीख मिलती है कि एकता में ही बल होता है। ये मछलियाँ सभी साथ मिलकर पानी में कूदी, तभी मगरमच्छ से छुटकारा पा सकी। तो हमें भी सभी के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। पेज नंबर ट्वेंटी सेवन, गुड़िया की चुनरी। चैप्टर का नाम क्या है? गुड़िया की चुनरी। एक चूहिया थी, एक चूहिया थी। ये चित्र में हमें चूहिया दिखाई दे रही है। दिन भर कूट कूट करती रहती थी। वो क्या करती रहती थी? पूरे दिन कुछ ना कुछ कूट कूट करती ही रहती थी। एक दिन सुबह की गुड़िया बाहर पड़ी थी। एक दिन क्या हुआ कि ये सुबह नाम की जो लड़की है उसकी गुड़िया बाहर ही पड़ी थी। चूहिया उधर गई, चूहिया वहाँ पर गई। कूट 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 कूट, वह कूट कूट कर गुड़िया की चुनरी कुतर गई। चूहिया ने क्या किया? कूट कूट करके गुड़िया की चुनरी कुतर गई। ये पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है कि चूहिया सुबह की गुड़िया की चुनरी कुतर रही है। सुबह भागी आई, चूहिया डर गई। सुबह भागते हुए आई, सुबह को भागते हुए आके देख चूहिया डर गई। वह बिल की ओर भाग गई। सुबह को आते देख वो बिल की ओर भाग गई। सुबह गुड़िया उठाकर भीतर लाई। सुबह ने क्या किया? गुड़िया को उठाया और भीतर लेकर आई। सुबह बहुत उदास थी। सुबह उदास हो गई। क्यों उदास हो गई? क्योंकि उसकी गुड़िया की जो चुनरी थी वो चूहिया ने कुतर दी थी। दादी जी कपड़ा लाई। दादी जी ने सुबह को उदास देखा और क्या किया? कपड़ा लेकर आई। गुड़िया की नई चुनरी बन गई। दादी जी ने गुड़िया की नई चुनरी बना दी। नई चुनरी पहनकर गुड़िया नाच उठी। नई चुनरी पहनकर गुड़िया नाच उठी। ये गुड़िया जो है
वो नाच उठी क्योंकि दादी जी ने क्या किया था, उसके लिए नई चुनरी बना दी थी। अब सुबह भी बहुत खुश थी। अब सुबह भी खुश थी क्योंकि उसकी जो गुड़िया है उसकी नई चुनरी बन गई थी। तो बच्चों, आपको ये चैप्टर पसंद आया? हाँ, ये चैप्टर से हमें क्या सीख मिलती है? हाँ, हमें अपनी चीज़ें संभाल के रखनी चाहिए, यहाँ वहाँ नहीं छोड़नी चाहिए। ये जो सुबह है उसने क्या किया था, अपनी गुड़िया बाहर ही छोड़ दी थी, खेलते खेलते बाहर ही वो भूल गई थी, इसलिए चूहिया ने उसकी चुनरी कुतर दी थी। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें अपनी सभी चीज़ें उसकी जगह पर ही रखनी चाहिए। अब हम एक्सरसाइज देखेंगे। अभ्यास, चित्र देखकर बताओ। मौखिक, गुड़िया किसकी थी? गुड़िया किसकी थी? हाँ, सुबह की। चुनरी किसने कुतरी? चुनरी किसने कुतरी थी? चूहिया ने। सुबह को कैसा लगा? सुबह उदास हो गई। नई चुनरी किसने बनाई? दादी जी ने। वाक्य पूरे करो। यहाँ पे हमें आंसर दिया गया है, उसमें से ही हमें ढूंढ के यहाँ पे वाक्य पूरे करने हैं। चूहिया चुनरी ब्लैंक गई, तो चूहिया चुनरी कुतर गई। खाली जगह डर गई। चूहिया, चूहिया डर गई। दादी जी खाली जगह लाई। कपड़ा, दादी जी कपड़ा लाई। गुड़िया की नई खाली जगह बना दी। चुनरी, गुड़िया की नई चुनरी बना दी। अब सुबह खाली जगह थी। खुश।
अब सुबह खुश थी। नेक्स्ट एक्सरसाइज, अपनी गुड़िया के दो नाम सोचकर लिखो। आप के पास गुड़िया तो होगी ही, आप सबके पास खिलौनों में गुड़िया तो है ना, तो आपकी गुड़िया के दो नाम सोचकर यहाँ पे आप लोगों को लिखना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज, आपके पास गुड़िया की क्या-क्या चीज़ें हैं, राइट लगाओ। ये आप लोगों को होमवर्क में खुद करना है। आपके पास गुड़िया की कौन-कौन सी चीज़ें हैं, इनमें से उस पर आप लोगों को राइट लगाना है। ये है बेड, आपके पास गुड़िया का बेड है तो इस पे आप लोगों को राइट लगाना है। ये गुड़िया के कपड़े, ये होगा आपके पास तो आपको यहाँ पे राइट लगाना है। ये है गुड़िया की माला, ये है गुड़िया के रसोई का सामान, ये है कंघी और ये है चुनरी। तो इनमें से जो भी चीज़ आपके पास हो तो ये जो गोला दिया गया है उसमें आप लोगों को राइट लगाना है। आओ गुड़िया बनाए। हम गुड़िया घर पे भी बना सकते हैं। गुड़िया बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? आइसक्रीम स्पून, काली ऊन, काले, लाल बिंदी, माला, घाघरा चुनरी का कपड़ा और फेविकोल। यहाँ पे हमें दिया गया है कि ये आइसक्रीम स्पून से ऐसे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे हम गुड़िया बना सकते हैं। तो बच्चों, आपको ये घर पे गुड़िया बनानी है और ऐसे ये पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है। Thank you.